तो दोस्तों, मैं आपसे इस वीडियो में Food Technology Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि Food Technology Course क्या होता है, इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं, यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप फूड टेक्नोलॉजी का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको किस-किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातें आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Food Technology Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको यह जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is Food Technology Course, यानी Food Technology Course क्या है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि Food Technology Course एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इस कोर्स को जो स्टूडेंट होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद करते हैं। तो Food Technology Course में आपको फूड प्रोसेसिंग, आखिर कौन-कौन सी एप्लीकेशंस होती हैं फूड इंजीनियरिंग में, यह सारी बातें आपको सिखाई और पढ़ाई जाती हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि आज के टाइम में जो फूड इंडस्ट्री है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही है। उस हिसाब से देखा जाए तो इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं काफ़ी करते हैं। आज के टाइम में यह कोर्स काफ़ी पॉपुलर है और कई ऐसे कॉलेजेस आज के टाइम में ओपन हो चुके हैं जो इस कोर्स को दोस्तों करवाते हैं। तो अभी मैं आपसे कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर Food Technology का कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि Food Technology का कोर्स 4 वर्ष का कोर्स होता है और 4 वर्ष के अंदर आपको सेमेस्टर सिस्टम के बेस के ऊपर आपको इस कोर्स को पूरा करवाया जाता है। इस कोर्स में 8 सेमेस्टर होते हैं और एक साल में आप 2 सेमेस्टर को पूरा करते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप Food Technology का कोर्स कंप्लीट कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों, आप फूड कंसल्टेंट बन सकते हो, आप प्रोडक्शन मैनेजर भी बन सकते हो, इसके अलावा आप फूड साइंटिस्ट भी बन सकते हो। आप किसी भी सेक्टर में जॉब अप्लाई कर सकते हो, चाहे वो गवर्नमेंट हो सकती है या तो वो प्राइवेट हो सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट डिस्कस करने वाला हूं कि Food Technology Course में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो इस कोर्स में आपको mathematics, chemistry, physics, food biochemistry, food microbiology, Food processing engineering etcetera subjects आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। और भी Food Technology Course में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान करवाए जाते हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप Food Technology Course में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो Food Technology Course में एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको 12th की क्लास को पास करना होगा। अगर आपने 12th की क्लास साइंस के सब्जेक्टों के साथ पास की है तब आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हो। साइंस के सब्जेक्ट अब जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। इसके अलावा अगर आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का सब्जेक्ट भी लिया है तब भी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हो। चाहे आपने पीसीबी किया हो या तो आपने पीसीएम किया हो, आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो जाते हो। तो दोस्तों अभी मैंने आपसे इस वीडियो में Food Technology Course के बारे में आपसे मैंने डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।